आज मैं आपसे बची खुची उनसे आध घंटे के अंदर अंदर बनने वाला बहुत ही खूबसूरत सा एक जुराब का design लेकर आई हूँ। ये कलाई से शुरू होने वाला जुराब का design है। ये मैं जीरो मंथ से छः मंथ का बेबी के लिए बना रही हूँ। इसके लिए थर्टी सेवन फंदे डालनी है। थर्टी सेवन फंदे डालने के बाद पलटनी है दूसरी साइड। ये इसकी सीधी साइड है। सीधी साइड से देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना एक फंदा उल्टा बिनाई ताकि पीछे एक फंदा सीधा। इसी तरीके से आपको बिन लेना है वन बाय वन का रिब design, एक उल्टा और एक सीधा बिनते हुए। अब देखिए इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए मैं लास्ट में आ चुकी हूँ। ये हम बॉर्डर बना रहे हैं, एक सीधी एक उल्टी बिनते हुए। अब देखिए एक सीधा लास्ट का एक फंदा उल्टा, इस तरीके से आपको बनानी है। अब देखिए ये इसकी सीधी साइड से इस तरीके से बिनने के बाद इसका बैक साइड से देखिए, बैक साइड से जिन फंदा जिस तरह का है उसी तरीके से बिनना है, सीधी सीधी और उल्टी में उल्टी बिना है। इसी तरीके से आपको बिन लेना है। अब देखिए दोनों साइड से इसी तरीके से बीनते हुए अभी मैं इतनी बीन चुकी हूँ और ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस सीधी का design बना रही हूँ। इतनी बीनने के बाद इसका ऊपर का आपको चौदह फंदे बंद करनी है। इसी तरीके से चौदह फंदे इसका ऊपर का बंद करती हूँ। चौदह फंदे बंद करने के बाद ये वाला फंदे भी इधर ही मैं डालती हूँ। अब देखिए इधर साइड भी चौदह फंदे बंद करनी है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात दूनी चौदह, बीस सेंटर में नौ फंदे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। इस तरीके से आपको बीस सेंटर का नौ फंदे फिर यहाँ से बिन लेना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ये नौ, नौ फंदे इस तरीके से बिन लेना। दो चार छः आठ दस बारह चौदह, चौदह फंदे आपको बंद करनी है। दो फंदे बिनने हैं और पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। फिर एक फंदे बिनने हैं, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। फिर एक फंदे बिनने हैं, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। इसी तरीके से इसका ऊपर का फंदे आपको बंद करनी है। एक फंदे बिनने हैं, पीछे का फंदे गिरा देना है। फिर एक फंदे बिनना है, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। अब देखिए इधर साइड का चौदह फंदे भी मैं बंद कर चुकी हूँ और ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए इधर साइड नट लगाने हैं। अड़तीस फंदे में दोनों साइड हम चौदह चौदह फंदे बंद कर चुके हैं। बीच में सिर्फ नौ फंदे हैं। नौ फंदे में आपको दूसरी साइड से काटी डाल लेना है। अब देखिए यहाँ से आपको बिना बिनने है, फिर धागा चेंज करके। अब देखिए धागा हम व्हाइट कलर का लगाएंगे और ये देखिए धागा इस तरीके से लक लगानी है और बाकी का सारी फंदे सीधी सीधी बना देना है। बहुत ही इजी है, इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। आप भी जरूर ट्राई कर दोस्तों, शेयर करना मत भूलिए। अब देखिए मैं इसी तरीके से सारी फंदे सीधी सीधी बिनते हुए लास्ट में आ चुकी हूँ। इस तरीके से नौ फंदे बिनने के बाद फिर पलटनी है दूसरी साइड। ये इसका बैक साइड है। बैक साइड से हम सारी फंदे उल्टे बिनाई बिनेंगे। अब देखिए इसी तरीके से बैक साइड सारी फंदे उल्टे बिनाई बिनते हुए बनानी है।
अब देखिए मैं इसी तरीके से सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनते हुए लास्ट में आ चुकी हूँ। लास्ट का फंदे भी उल्टा बिनाई बिन लेना है। ये इसका बैक साइड है। अब देखिए सीधी साइड से इसका ऊपर धागा चेंज करके बिनने है। देखिए एक डिजाइन इसमें आ चुका है और इसका ऊपर बिनने से ये सीधी का दो डिजाइन आता है। अब देखिए यहाँ से आपको इस तरीके से धागा एक, एक बार लक लगानी है और बाकी का सारी फंदे फिर सीधी सीधी बनानी है। देखिए ये धागा थोड़ी टाइट कर लेना है ताकि ना गिरे। अब देखिए यहाँ से फिर मैं इसी तरीके से सीधी सीधी बिनते हुए बनाती हूँ। बहुत ही ईजी है, इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। आप भी जरूर ट्राई कर दोस्तों, शेयर करना मत भूलिए। इस तरह का आसान और यूनिक प्रोजेक्ट लेकर आती हूँ Dipa knitting चैनल में। अभी तक नहीं हो तो चैनल विजिट करके जरूर देखिएगा। अब देखिए सीधी साइड से इस तरीके से बिनने के बाद इसका बैक साइड से दिखा रही हूँ। बैक साइड से फिर सारी फंदे उल्टी बिनाई बिन लेना है। इसमें हम सीधी साइड से धागा चेंज करके बिनेंगे और बैक साइड से सारी फंदे उल्टी बिने के बनाएंगे। अब देखिए मैं लास्ट में आ चुकी हूँ, ये लास्ट का फंदे है, इसमें इस तरीके से उल्टी बिनाई बिनना है। अब देखिए इसका सीधी साइड से फिर इसका ऊपर धागा चेंज करके बिनना है। फर्स्ट फंदा बिना बिना और सारी फंदे सीधी सीधी। अब देखिए बार बार आपको इसी बात को रिपीट करनी है। सीधी साइड से धागा चेंज करके बिनना है और बैक साइड में उल्टी बिनाई बिनना है। अब देखिए इसी तरीके से इसी बात को रिपीट कर, देखिए ये मैं इतनी बीन चुकी हूँ। इसका design देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ design बनकर आ रहा है। अब इसका ऊपर का लंबाई पूरा हो चुका है, इसलिए इसका ऊपर एक बार धागा चेंज करके बिनेंगे। देखिए इस तरीके से धागा चेंज करनी है और बाकी का फिर सारी फंदे सीधी सीधी बनानी है। अब देखिए सारी फंदे सीधी सीधी बनाने के बाद देखिए इस तरीके से इतनी बिनने के बाद ये धागा आपको कट लगा देना है। अब देखिए ये धागा मैं कट लगा चुकी हूँ। अब देखिए ये इस तरीके से कट लगाने के बाद ये वाला धागा भी कट लगानी है। यहाँ से आपको फंदे उठानी है और यहाँ से भी फंदे उठाकर ये वाला लेकर फिर इधर साइड से फंदे उठानी है, इसलिए ये धागा भी आपको कट लगा देना है। अब देखिए ये कट लगाने के बाद दूसरी साइड से निडल डालनी है। अब देखिए सारी फंदे मैं निडल में डाल चुकी हूँ। देखिए दोनों साइड का जो चौदह चौदह फंदे बंद कर रहे थे वो फंदे आपको उठाकर बीनना है। अब देखिए इसका ऊपर ये देखिए बॉर्डर बीनने के बाद बॉर्डर से नीचे औंठे तक का लंबाई आपको बीन लेना है। इतनी बीनने के बाद यहाँ से आपको फंदे उठानी है। अगर आप किसी भी साइज में बनाना चाहते हैं तो फंदे कम ज़्यादा ले सकते हैं। अब देखिए इसका पीछे का देख रहे हैं, ये वाला चेन लेकर आपको फंदे उठानी है। यहाँ से मैं निडल ला रही हूँ। यहाँ से फिर आपको धागा चेंज करके बनानी है और सारी फंदे आपको उठा देना है। इस तरीके से ये धागा एक बार लक लगाएंगे और फंदे उठानी है। इसमें हम पीछे का चेन से फंदे उठाएंगे। अब देखिए मैं इसी तरीके से देखिए इधर मैं चौदह फंदे उठा चुकी हूँ। यहाँ से प्रत्येक design से एक एक बार उठाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ design है, प्रत्येक design से एक एक बार उठाएंगे। देखिए ये नीचे का design से एक बार उठाएंगे।
एक, देखिए ये डिजाइन से फिर दो, ये डिजाइन से एक, तीन, फिर ये डिजाइन से एक, चार, फिर ये डिजाइन से एक, पाँच, फिर ये डिजाइन से एक, छः, फिर ये डिजाइन से एक, सात, फिर ये डिजाइन से एक, आठ। इस तरीके से आपको फंदे उठानी है। देखिए फंदे उठाने के बाद इधर का नौ फंदे फिर आपको सीधी बिनाई बेन लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ, नौ फंदे सीधी बिनाई। अब देखिए इस तरीके से यहाँ तक फंदे उठाने के बाद ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। फिर इधर से आपको फंदे उठाने हैं यहाँ तक। इसके लिए आपको ये नीडल छोड़कर दूसरी नीडल से यहाँ से आपको फंदे उठानी है। अब देखिए ये नीडल से मैं उठा रही हूँ। क्या है कि इसमें एक ही नीडल से उठाने से बिनाई में समस्या होता है, इसलिए मैं दूसरी नीडल से यहाँ से फंदे उठा रही हूँ। प्रत्येक डिजाइन में आपको एक एक बार फंदे उठानी है। जिस तरीके से हम दूसरी साइड में उठाए थे उसी तरीके से इधर साइड भी उठाएंगे। अब देखिए मैं इसी तरीके से फंदे उठाकर इसमें आठ फंदे उठा रही हूँ। देखिए ये लास्ट वाला डिजाइन है, इसमें भी आपको उठानी है इस तरीके से। आठ फंदे उठाने के बाद फिर इधर से चौदह फंदे उठानी है। प्रत्येक चेन में आपको एक एक बार उठानी है। जो हम चौदह फंदे बंद कर रहे थे वो वाला फंदे हम उठाएंगे और इसमें आपको पीछे का चेन लेकर आपको उठा देना है। अब देखिए इसी तरीके से ये बैक साइड का चेन उठाते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। प्रत्येक चेन में आपको एक एक बार सिर्फ उठा देना है। अब देखिए पलटनी है दूसरी साइड, फर्स्ट फंदा बिना बिना और सारी फंदे उल्टी बिना इस तरीके से आपको बना देना है। सारी फंदे उल्टी बिना बीनते हुए देखिए सारी फंदे उल्टी बिना बीनते हुए मैं यहाँ तक आ रही हूँ। एक नीडल का सारी फंदे मैं बीन चुकी हूँ। अब देखिए इसी तरीके से दूसरी साइड का नीडल से भी बीन लेना है, सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए। अब देखिए मैं बैक साइड से सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए लास्ट में आ चुकी हूँ। इस तरीके से बैक साइड से बिनाई बीनने के बाद अब देखिए इसकी सीधी साइड से बीनते हैं। सीधी साइड में इसका ऊपर धागा चेंज करके आपको बीन लेना है। देखिए यहाँ से फिर दूसरा कलर का धागा लगाएंगे या आप बचू खुची ऊन से भी बना सकते हैं, दो तीन कलर का धागा यूज करके भी। अब देखिए यहाँ से आपको सारी फंदे इसी तरीके से सीधी सीधी बना देना है। अब देखिए सारी फंदे सीधी सीधी बीनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ।
लास्ट का फंदे भी सीधा इस तरीके से आपको बना देना है। फिर पलटनी है दूसरी साइड, इस साइड से फिर आपको सारी फंदे उल्टे बिना बिन लेना है। बैक साइड से हम उल्टी बिना बिनेंगे और सीधी साइड से धागा चेंज करके बिनेंगे। सिर्फ इतनी सी बात है, बार बार आपको इसी बात को रिपीट करना। इसी तरीके से बिनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। लास्ट का एक फंदा उल्टा, ये इसका बैक साइड से इस तरीके से बिनने के बाद सीधी साइड से धागा चेंज करके बिनना है। इसी तरीके से इसका ऊपर भी आपको सीधी का देख रहे हैं, सीधी का दो डिजाइन बनानी है, सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी बुनकर। देखिए सीधी साइड से सारी फंदी सीधी बिनने के बाद अब इसका बैक साइड से दिखा रही हूँ। बैक साइड से आपको सारी फंदे उल्टी बिनाई बिन लेना है। इस तरीके से इसका ऊपर बिन लेना है। अब देखिए मैं सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। इतनी बिनने के बाद इसका ऊपर फिर नीचे पैर का पैतला का हिस्सा बनानी है। इसके लिए आपको फिर धागा चेंज करनी है और सीधी साइड से सारी फंदे सीधी सीधी बना देना है। ये हम पैर का पैतला का हिस्सा बनाने के लिए इस तरीके से सीधी सीधी बिनेंगे सीधी साइड से, और बैक साइड से भी इसी तरीके से सीधी सीधी बुनकर बनानी है धारी वाला डिजाइन। इसका ऊपर इतनी बनने के बाद फर्स्ट फंदा बिना बिना धागे पीछे फिर सारी फंदे सीधी सीधी इस तरीके से बनाइएगा इसका ऊपर। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए इसका लास्ट में आ रही हूँ। लास्ट का एक फंदा उल्टा इस तरीके से आपको बनानी है। फिर सीधी साइड से देखिए सारी फंदे सीधी सीधे, मतलब इसका ऊपर आपको दोनों साइड से इसी तरीके से सीधी सीधी बिनते हुए ये धारी वाला design बनानी है। दोनों साइड से धारी वाला design बिनते हुए मैं इसका ऊपर ये धारी वाला design पांच धारी वाला design बना रही हूँ। एक दो तीन चार पांच धारी वाला design बनने के बाद इसका ऊपर का आपको फंदे बंद करनी है। फर्स्ट फंदा बिना बिना एक फंदे बिनने है, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। फिर एक फंदे बिनना है, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। इस तरीके से इसका ऊपर का फंदे बंद करनी है। बहुत ही ईजी है, इसलिए आपसे शेयर कर रही हूँ, आप भी जरूर ट्राई करें। दोस्तों शेयर करना मत भूलिए। अब देखिए थोड़ी खींचना है और इधर साइड गांठ लगा देना है। और देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए इसको आपको बीच सेंटर से इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद आपको सिल देना है। इसमें हम दोनों साइड का चेन वाला फंदे लेकर सिलाई करेंगे। अब देखिए इसका ऊपर मैं इस तरीके से जोड़ाई कर रही हूँ। आज का ये जुराब बनाने का तरीका आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों शेयर करना मत भूलिए। अब देखिए इसी तरीके से मैं लास्ट में आ रही हूँ। इधर साइड में एक दो बार लक लगाती हूँ। देखिए इस तरीके से लक लगानी है। अब देखिए ये बनकर रेडी हो चुका है। आज का ये बेबी बूट बनाने का तरीका आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए।